राजधानी में पिछले कुछ दिनों में आगजनी की बड़ी घटनाएं सामने आई हैं। जाहिर तौर पर गर्मी उसकी एक बड़ी वजह है। जिस तरीके से राजधानी का पारा एकाएक चढ़ा है और उस माना जा रहा है कि आग लगने का एक ये बड़ी वजह है। और इस समय हमारे साथ दिल्ली फायर सर्विस के डायरेक्टर atul garg हैं, उनसे जानते हैं कि किस तरह के इंतजाम हैं और वो लोगों को कैसे जागरूक करेंगे ताकि इन घटनाओं को कंट्रोल किया जा सके। सर, लगातार पिछले कुछ दिनों में कई इंसिडेंट सामने आए हैं, सफदरजंग अस्पताल हो या गांधीनगर वगैरह, तो क्या फायर दिल्ली फायर सर्विस के इंतजाम है?
देखिए, ये कोई नया फिनोमेना नहीं है। हर साल गर्मियों में हमारी कॉल बढ़ती है। फरवरी से मार्च में ऑलमोस्ट डबल हो जाती है। फरवरी में तीस से पैंतीस आती थी, मार्च में करीब सत्तर हो गई और हम अभी करीब करीब हंड्रेड कॉल पे टच कर गए।
रोजाना सौ कॉल।
तो गर्मियों में रोज़ाना करीब अभी सौ है, अप्रैल में ये एक सौ बीस हो जाएंगे और मई में एक सौ चालीस होती है। ये हर साल का कुछ ऊपर नीचे होता रहता है।
जी। लेकिन सर, इस बार देख रहे हैं गर्मी समय से पहले एकाएक पारा जो है वो चालीस पार कर चुका है।
हाँ, गर्मी थोड़ी ज़्यादा बढ़ गई है तो इसलिए कॉल भी ज़्यादा हो रही है। रही बात तैयारियों का, ये हर साल होता है तो हम लोग बिल्कुल प्रिपेयर रहते हैं। इस बार हमें एक तो सबसे बड़ा हमारा एडवांटेज ये हुआ है कि जो हमारे पास 500 आदमी मैन पावर ज़्यादा आ गए थे, हमने कॉन्टैक्ट में पहले से जो हमारे पास मैन पावर शॉर्टेज थी वो शॉर्टेज ख़त्म हो गई और 500 आदमी हमारे पास आ चुके हैं। तो एक तो हम मैन पावर फ्रंट में बहुत अच्छे हुए।
ठीक
दूसरा, इस बार हमने डिपार्टमेंट ने ये डिसीजन लिया था कि जो ये गाड़ियों की रिपेयर वगैरह होती है, क्योंकि जब आप कंटिन्यूस गाड़ियाँ काम करती थी तो ब्रेकेज भी होता है, टूटता भी है।
जी,
तो हमने इस बार पहले से एक कॉन्ट्रैक्ट दे दिया है कंपनीज को कि अगर मेरी गाड़ी ख़राब होती है तो गाड़ी ऑन द स्पॉट रिपेयर होगी।
ठीक।
मान लीजिए कहीं हम कॉल पे गए, गाड़ी गई, पहले वहाँ से हम ब्रेक <clears throat> जो ब्रेक डाउन होता है उसको बेच से देख खींच के ले जाते थे, रिपेयर का उसमें दो तीन दिन का समय जाता था, तीन दिन भी लगते थे गाड़ी खींचेंगे। अभी क्या हो गया, हमने कॉन्ट्रैक्ट दिया हुआ है, जहाँ ख़राब होगी वहीं अपने मैकेनिक भेजेंगे, रिपेयर करेंगे। अगर बड़ी रिपेयर होगी तब उसको खींचा जाएगा। इससे गाड़ी का डाउन टाइम जो है कम हो जाएगा और हमारे पास गाड़ियों की एबिलिटी बहुत रहेगी, बड़ी रहेगी। और जो छोटी परेशानी होती थी या छोटी कमी होती थी उसकी वजह से भी गाड़ी तीन चार दिन ख़राब रहती थी, आउट ऑफ कमीशन रहती, वो सब ख़त्म हो जाएंगी। तो इस बार गाड़ियों की संख्या <clears throat> भी हमारे पास काफ़ी रहेगी। इसी हिसाब ने मैं इक्विपमेंट का भी मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट दे दिया है, जिससे कोई इक्विपमेंट ख़राब होगा तो इमीडिएट रिपेयर होगा। उसके लिए हमें ये नहीं करना है कि कहाँ भेजेंगे, क्या होंगे, सब होंगे। और हर साल की तरह जो लीव हम रिस्ट्रिक्ट करते हैं हमने रिस्ट्रिक्ट की हुई है। तो अगर आप इस बार देखेंगे इक्विपमेंट फ्रंट पे, मैन पावर फ्रंट पे, गाड़ियों फ्रंट पे हमारी पिछले साल से पोजीशन ज़्यादा अच्छी है।
मतलब जो इमरजेंसी में जो छुट्टियां रद्द की जाती हैं वो कर दी गई हैं, उसको अनाउंस कर दिया गया है।
ये हमने क्या है, जैसे पहले छुट्टी स्टेशन लेवल पे मिलती थी तो हमने उसको दो लेवल अप कर दिया है कि किसी को छुट्टी चाहिए है तो जैसे अफसरों की छुट्टी अब मैं खुद दूंगा, फायरमैन की छुट्टी डिविजनल अफसर देगा, पहले स्टेशन अफसर देता था, जैसे पुलिस में आप कहते हैं थाना अध्यक्ष देता था ऐसे। तो हमने उसका लेवल अप कर दिया कि वो सोच समझ के छुट्टी देगा, कितने आदमी कितने लोग हैं ये रहेंगे।
सर, एक सवाल है कि जैसे गर्मियां बढ़ी हैं, पारा चढ़ा और आग की घटनाएं बढ़ गई, तो हम लोगों को कैसे अलर्ट करेंगे? क्या कारण है कि गर्मियां बढ़ते ही एकाएक आग की घटनाओं में इजाफा होता है?
देखिए, ये हर साल होता है। अभी इससे पहले भी कोई गए थे अभी मेरे से पूछ के। आप अगर ये तीन दिन में छः फायर हुई हैं, बहुत बड़े, इन छः में पाँच में निकल के आया है कि ये शॉर्ट सर्किट की वजह से थी या इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट का माल फंक्शनिंग था या जो क्या कहते हैं इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट जो है ज़्यादा देर चलता रहा और वो हो गया।
जी, मतलब बिजली बड़े वजह है जो तारों में कमी आना और शॉर्ट सर्किट होना,
तो इसमें क्या है कि आप अगर जो है जब अब गर्मी आ गई है तो टेम्परेचर ऑलरेडी हाई है, आप अगर कोई भी इक्विपमेंट कंटिन्यू जैसे एसी है, अगर आप 24 घंटे चलाएंगे तो उसमें आग लगनी लगनी, क्योंकि हीट जनरेट होगी, कोई भी छोटा सा स्पार्क होगा वो जलेगी। पत्ता है ऑलरेडी गर्म हो गया, कूड़े में आप देखिए कॉल बढ़ गई है थोड़ी, किसी ने केयरलेस में सिगरेट फेंक दी, बीड़ी फेंक दी, उसमें आग लगनी लगनी, क्योंकि ऑलरेडी वो आपको जलने वाला मटेरियल बिल्कुल तैयार है, उसको एक छोटा सा स्पार्क चाहिए। तो मेरा स-, आप इसके माध्यम से ये कहना है सबसे कि आप अपनी वायरिंग को सेट रखें, एसी को चला रहे हैं उसमें एक वो डाल के रखें कि थोड़ी देर बंद करें, कंटिन्यूस चलाएं, उसको जो है कंटिन्यूस रनिंग नहीं होनी चाहिए, फ्लक्चुएशन हो उसको मैनेज करें और वायरिंग को चेक कराएं, मल्टीप्लगिंग ना करें, तो हम बहुत सारी कॉलों से बच सकते हैं।
हैवी तार जी। अ, दिल्ली फायर सर्विस के सामने डबल चुनौती है। हमने इस पूरे साल देखा कि दिल्ली में जैसे जैसे पॉल्यूशन बढ़ रहा है उस पर भी दिल्ली फायर सर्विस लगातार काम करती रही। अब पीक सीजन आ गया है, आग लगने की घटनाएं बढ़ गई हैं, कैसे इसका तालमेल बनेगा? कैसे एक तरफ पॉल्यूशन भी बढ़ रहा है, दूसरी तरफ आग की घटनाएं भी बढ़ रही हैं।
देखिए मुश्किल है पर असंभव नहीं है। हमारे पास हमने बताया कि टीम हमारी है, हमने जो पोल्यूशन के लिए गाड़ियाँ उनके लिए अलग रखी हुई हैं, हम स्प्रे भी करते हैं। जैसे अब खत्ते की फायर है उसके लिए हमने दो गाड़ियाँ हर एक जगह अलग रिजर्व की हुई हैं कि खत्ते की फायर होगी उसको इमीडिएट अटेंड किया जाए, क्योंकि उससे धुआं होता है।
कुछ टेम्परेरी चेक पोस्ट वगैरह भी बनाई गई हैं।
नहीं, टेम्परेरी चेक पोस्ट नहीं, क्योंकि जो खत्ता है हमारा गाजीपुर का उसके सामने ही हमारा फायर स्टेशन है, तो हमने उसमें गाड़ी को रिजर्व कर दिया है कि एक गाड़ी हमेशा वहाँ रहेगी, कभी ऐसा नहीं होना चाहिए कि वहाँ गाड़ी कोई नहीं है, क्योंकि खत्ते में अगर आग लगती है तो धुआं ज़्यादा होता है, पोल्यूशन बढ़ता है। तो इस हिसाब से इसको मैनेज इंटरनल रिसोर्स के संग मैनेज किया गया है।
जी शुक्रिया।
Thank you.
तो ये फायर सर्विस director Atul Garg हैं जो बता रहे हैं कि आग लगने की घटनाओं में जाहिर तौर पर इजाफा हुआ है गर्मी में, लेकिन अगर लोग एहतियात बरतें, अपने एसी को लगातार ना चलाएं, अपनी वायरिंग को सही रखें, तो इन घटनाओं से बढ़ा जा सकता है, आग की कॉल्स में कमी आ सकती है। पारा चढ़ने के साथ ही दिल्ली में आग की घटनाएं बेकाबू हो गई हैं। लगातार दिल्ली फायर सर्विस को कॉल्स मिल रही हैं, घटनाओं में दोगुना इजाफा हो चुका है। ऐसे में दिल्ली फायर सर्विस का कहना है कि वह पूरी तरह तैयार हैं। हालांकि इस बार चुनौती दोगुनी है। एक तरफ पॉल्यूशन की मार है दिल्ली वालों के ऊपर, जिससे दिल्ली फायर सर्विस के जो स्टाफ है, जो उनकी गाड़ियां हैं, वो लगातार वर्किंग थी। ऐसे में जब एकाएक दिल्ली फायर सर्विस को मिलने वाली आग की कॉल्स में दोगुना इजाफा हो गया, तो उसके बाद जो तमाम जो स्टाफ थे उनकी छुट्टियों को रद्द कर दिया गया है। और उसके अलावा एक जो नया डेवलपमेंट है वो ये कि जो दिल्ली फायर सर्विस की गाड़ियां हैं उनको, उनका जो मेंटेनेंस है वो ऑन the site कर दिया गया है। उसके लिए बाकायदा एक कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है। इससे पहले यही गाड़ियां जब ब्रेकडाउन होता था, ख़राब होती थी, तो इनको ठीक होने में दो से तीन दिन लगते थे, इनको टो करके ले जाना पड़ता था। लेकिन अब कंपनी के जरिए इन गाड़ियों को ऑन द स्पॉट ठीक किया जा सकेगा, जिससे माना जा रहा है कि जो फायर फाइटिंग है वह और बेहतर होगी। वीडियो जर्नलिस्ट अमित माचो के साथ avneesh Chaudhary, News nation, Delhi.